तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दो दिन से मैंने एक भी वीडियो अपलोड नहीं की दोस्तों इस चैनल पे, इसके पीछे एक छोटा सा कारण था, बाकी उसे हटा दीजिए। अब से दोस्तों रोज वीडियो आएगी। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Exercise 14.3 को, और उसी के साथ साथ दोस्तों हमारा chapter 14 भी कंप्लीट हो जाएगा। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरेट चैनल lost Study पर। आइए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। Exercise 14.3 में बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा।
तो आज दोस्तों हम आ चुके हैं Exercise 14.3 पे। पिछली वाली वीडियो में median वाली वीडियो में दोस्तों हमने इसका पहला सवाल कर लिया था, तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जाए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आइए हम इसका दूसरा सवाल देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड लिखा गया है कि if the median of the distribution given below is 28.5 find the values of X and Y. इस तरह से भी आपसे सवाल दोस्तों पूछा जाएगा। इस सवाल में यहाँ median पहले ही दे दिया गया है 28.5 और हमें बताना है कि एक्स और वाई की क्या वैल्यू होगी। तो देखा आपने पिछले सवाल में डायरेक्ट हमसे median पूछा गया था, इस सवाल में दोस्तों median पहले ही देकर किसी वेरिएबल की वैल्यू पूछ ली जाएगी। तो देखिए सबसे पहले बाकी काम आपको ये करना है कि बॉक्स बनाना है। तो इसे इसके लिए दोस्तों हमने यहाँ पर एक बॉक्स बनाया है प्यारा सा। तो देखिए सवाल किस तरह से कीजिएगा, सबसे पहले हम यहाँ जो दिया गया है सवाल में उसे लिख लेते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा गया है क्या कि median दिया गया है 28.5, तो median इज इक्वल टू क्या दिया गया है 28.5। बाकी हम अपने से एक median निकालेंगे, उसे इसके बराबर कर देंगे। अब median का फॉर्मूला क्या होता है, एल प्लस ब्रैकेट के अंदर N upon two minus C F upon F, इसकी मल्टीप्लाई दोस्तों हम एस से कर देते हैं। ये होता है median का फॉर्मूला जो कि दिया गया है 28.5, तो median दिया गया। अब देखिए किस तरह से कीजिएगा। सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, इस सी एफ की वैल्यू निकालते हैं। इसीलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बनाया हुआ था, तो आपको भी ऐसे ही करना है। इसे निकालने के लिए हम फ्रीक्वेंसी यहाँ लिखते हैं, तो फिर दोस्तों इसे जोड़ते हुए चले जाते हैं इसके बाद वाली में, या फिर इस तरह से जोड़ सकते हैं फाइव प्लस एक्स, यहाँ पर लिखेंगे फाइव प्लस एक्स, इसमें दोस्तों इसे ऐड करेंगे ट्वेंटी प्लस फाइव ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, वेरिएबल दोस्तों हैं तो इसे बाहर कर देंगे। इसमें इसे ऐड करेंगे फोर्टी प्लस एक्स, इसमें दोस्तों इसको ऐड कर देंगे forty plus X plus Y हो जाएगा, वेरिएबल तो जुड़ेगा नहीं नंबर में, इसमें इसको ऐड कर देंगे तो forty five plus X plus Y. तो देखा आपने। बाकी आपको एक चीज़ और का दोस्तों ध्यान देना है कि जो लास्ट वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आती है ये बराबर होती है इन सभी फ्रीक्वेंसीज के सम के। अब ये देखिए सवाल में पहले ही दिया गया है, बॉक्स में ध्यान से देखिए। तो इस चीज़ की मदद से हम दोस्तों यहाँ पर फाइंड करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए दो चीज़ों की बात की जा रही है, एक्स और वाई की। अब एक इक्वेशन से दोस्तों तो हम एक्स और वाई की वैल्यू निकाल नहीं सकते हैं, तो दूसरा इक्वेशन हम यहाँ से बनाएंगे इसकी, यानी कि जो लास्ट वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है बराबर होती है इन सभी फ्रीक्वेंसीज के सम के। तो हम यहाँ पर साइड में लिखते हैं forty five plus X plus Y, ये जो क्वेश्चन क्या होगा 60, यहाँ से एक्स प्लस वाई की वैल्यू दोस्तों क्या हो जाएगी सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव यानी कि 15। तो हमारा पहला इक्वेशन बनके तैयार हो चुका है। अब देखिए यहाँ से हम दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले median निकालने के लिए हमें median क्लास की ज़रूरत पड़ती है। किसकी? median क्लास की।
अब देखिए मीडियन क्लास हम निकालते हैं किस तरह से, हम दोस्तों एन अपॉइंट टू निकालते हैं, फिर उसके बाद वाली मतलब उससे जस्ट बड़ा वाला खोजते हैं। लेकिन यहाँ देखिए यहाँ वेरिएबल दिया गया है, वेरिएबल दिया गया है तो दोस्तों यहाँ पर हम मीडियन क्लास इस तरह से नहीं निकाल सकते हैं। चूँकि यहाँ मीडियन दिया गया है तो हम दोस्तों ये देखेंगे कि ये जो मीडियन दिया गया है किसके बीच में आ रहा है। यहाँ देखिए ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव किसके बीच में आएगा, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में आएगा। तो यही दोस्तों हमारी क्या हो जाएगी मीडियन क्लास। तो हम यहाँ लिख देते हैं मीडियन क्लास क्या आ चुकी है, ट्वेंटी थर्टी। अब आइए इन सभी की वैल्यूज निकालते हैं। एल क्या होता है, लोअर लिमिट होता है, एल इज इक्वल टू ट्वेंटी हो जाएगा। एन अपॉइंट टू दोस्तों क्या होता है, एन के प्लेस पे देखिए सिक्सटी है, सिक्सटी को टू से डिवाइड कर देंगे थर्टी हो जाएगा। सी एफ क्या होता है, इस चीज़ का बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। सी एफ दोस्तों वो होता है मीडियन क्लास के पहले वाली क्लास की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। इस चीज़ में अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं, मीडियन क्लास की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लिख देते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। मीडियन क्लास के पहले वाली क्लास की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, इसके पहले क्या है five plus x, five plus x लिखेंगे। एफ क्या होता है दोस्तों, ये फ्रीक्वेंसी होती है मीडियन क्लास की, मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी होती है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी नहीं। तो मीडियन क्लास ये है, इसकी फ्रीक्वेंसी दोस्तों ट्वेंटी हो जाएगी। अब देखिए एच क्या होता है, size of the class, upper limit minus lower limit ten हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों सारी चीज़ें तो हमने लिख लिया, ये फॉर्मूले पे पुट करते हैं। एल के प्लेस पे ट्वेंटी प्लस ब्रैकेट के अंदर दोस्तों एन अपॉइंट टू कितना है, थर्टी है, माइनस यहाँ देखिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या है, फाइव प्लस एक्स है, इसे किससे डिवाइड करना है, एफ से डिवाइड करेंगे, एफ के प्लेस पे ट्वेंटी है, इसे मल्टीप्लाई दोस्तों किससे, हाइट से, यानी कि टेन से, इज इक्वल टू ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। तो इस तरह से हमने इसे लिख लिया। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। बाकी यहाँ देखिए जीरो से जीरो दोस्तों कैंसिल हो जाएगा क्योंकि मल्टीप्लाई में दिया गया है। हम यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी प्लस, यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसे दोस्तों माइनस कर देते हैं, तो हम यहाँ लिख देते हैं thirty minus five minus x हो जाएगा, माइनस की मल्टीप्लाई हमने कर दी। यहाँ पर इसके नीचे दोस्तों क्या रहेगा, टू रहेगा, इज इक्वल टू ये आ चुका है ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। अब यहाँ बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, अक्सर इसमें हम गलती क्या करते हैं, यहाँ पर दोस्तों इसके मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ आपको नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि जब सिंगल टर्म रहता है तभी हम मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ पर प्लस लिखा गया है तो मल्टीप्लाई नहीं करनी है गलती से। हम यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी प्लस थर्टी में से फाइव माइनस करेंगे दोस्तों कितना, twenty five minus x upon two is equal to twenty eight point five. इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। ये देखिए हम अलग चल रहे हैं इस तरह से दोस्तों, आपको अच्छी तरह से लिखना है। इसकी देखिए एलसीएम लेंगे कितना हो जाएगा, forty plus twenty five minus x upon two is equal to twenty eight point five. इसकी हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ट्वेंटी इसे ऐड करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, सिक्सटी फाइव हो जाएगा, फोर्टी ट्वेंटी सिक्सटी फाइव। ये दोस्तों हमारा माइनस एक्स हो जाएगा इज इक्वल टू, इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे दोस्तों ट्वेंटी एट टू जा फिफ्टी सिक्स होता है, बाकी हाफ हाफ फिफ्टी सेवन हो जाएगा। एक्स की वैल्यू निकाल लें, एक्स इज इक्वल टू, यहाँ पर देखिए इसे दोस्तों इधर लेके आते हैं, इसे इधर लेके चले जाएंगे, सिक्सटी फाइव माइनस फिफ्टी सेवन। तो बाकी जब इसे माइनस दोस्तों किया जाएगा कितना आ जाएगा, एक्स इज इक्वल टू हमारा एट आ चुका है। तो देखा आपने एक्स की वैल्यू दोस्तों क्या आ चुकी है, एक्स इज इक्वल टू आ चुका है एट। तो इस तरह से हम यहाँ लिख देते हैं एक्स इज इक्वल टू क्या आ चुका है, x is equal to eight आ चुका है। बाकी हमें वाई की वैल्यू निकालनी थी तो इसकी मदद से निकाल लेंगे, एक्स के प्लेस पे एट लिखेंगे, eight plus y is equal to fifteen, y is equal to क्या सेवन आ जाएगा। तो देखा आपने, तो इस तरह से दोस्तों आपको लिख देना है therefore x is equal to eight and y is equal to seven. तो देखा दोस्तों आपने हमारा सही आंसर आ चुका है जो कि सवाल में हमसे पूछा जा रहा था। तो आप जो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं दोस्तों स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। हम आइए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। दोस्तों अब हम करने वाले हैं इस पूरी ही एक्सरसाइज का most important question, question number third. इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद यही है दोस्तों कि इस सवाल को मैं आप सभी को समझा सकूं, क्योंकि इस सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सवाल आपके एग्जाम में दोस्तों पूछा भी जा सकता है। क्या है इस सवाल में खास, आइए उसे देखते हैं। लिखा गया है कि life insurance agent found the following data for distribution of ages of funded policy holders, calculate the median age. यहाँ पर दोस्तों हमें मीडियन एज फाइंड करनी है। If policies are given only to persons having 18 years onwards but less than 60 years। तो सवाल दोस्तों यहाँ लिखा गया है। देखिए इस सवाल में नई चीज़ क्या है, सबसे पहले हम उसे देखेंगे। इसे हम दोस्तों हटाते हैं। यहाँ पर देखिए अगर आप सवाल दोस्तों देखिएगा, सवाल में दोस्तों इस तरह से लिखा गया है बिलो 20, बिलो 25, बिलो 30। इसमें नई चीज़ क्या है, नई चीज़ दोस्तों ये है कि पिछले सवालों में इस तरह से नहीं लिखा गया था। यहाँ पर डायरेक्ट इस तरह से क्लास दोस्तों दी गई थी, इस तरह से बिलो या फिर एबव करके नहीं लिखा गया था। तो सबसे पहला काम हम इसे अच्छी तरह से बना लेंगे। किस तरह से, देखिए 20 से नीचे दोस्तों इसका मतलब 0 से लेकर 20, 25 से नीचे इसका मतलब यहाँ देखिए 0 से लेकर 20 तक तो है ही, मतलब हम कहें कि 20 से लेकर 25। तो इस तरह से सबसे पहले हमें यही करना है कि अच्छी तरह से बनाना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि यहाँ देखिए 25 से कम है, यानी कि यहाँ जैसे लिखा गया है 25 से नीचे है और यहाँ 25 से नीचे है। अब दोस्तों 25 से कम होगा तो 25 से भी कम होगा। यहाँ अगर आप देखेंगे नंबर ऑफ पॉलिसी होल्डर्स लिखा गया है, यहाँ दोस्तों बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। अगर आप देखिएगा यहाँ दोस्तों 20 से कम है तो 25 से भी कम होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो दोस्तों 2 लिखा गया इस 6 में ऐड हुआ है। तो इस तरह से ये दोस्तों आपको ध्यान देना है कि ये फ्रीक्वेंसी नहीं दी गई है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी गई है। ये जो 6 दोस्तों यहाँ लिखा गया है, इस 6 में ये 2 भी ऐड किया गया है। तो इस तरह से ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी गई है, फ्रीक्वेंसी नहीं दी गई है। तो इतना आपने समझा। अब देखिए बॉक्स दोस्तों किस तरह से बनाइएगा। यहाँ पर देखिए हमने दोस्तों इसे अच्छी तरह से लिख दिया है। जैसे कि यहाँ बिलो 20 लिखा गया था, इसे 0 से लेकर 20, बिलो 25, 20 से लेकर 25। यहाँ देखिए हमने नंबर ऑफ पॉलिसी होल्डर्स, ये दोस्तों क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, सी एफ दिया गया है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। अब आइए हम इसे करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम दोस्तों क्या करेंगे, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की मदद से फ्रीक्वेंसी निकालेंगे। बाकी जब फ्रीक्वेंसी दी गई होती है तो उसे जोड़ जोड़ कर दोस्तों हमें निकाल लेते हैं। ऐसे निकालने के लिए हम देखिए इसे दोस्तों माइनस कर देंगे। यहाँ पर जैसे कि हम 2 लिखेंगे, क्योंकि सबसे पहला वाला हम लिख देते हैं। फिर दोस्तों हम इसे माइनस करेंगे, जैसे कि 6 में से हम क्या करेंगे, 6 में से दोस्तों माइनस कर देंगे। इस 2 को कितना हो जाएगा, 4 आ जाएगा, तो हम 4 यहाँ लिख देंगे। बाकी देखिए जब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दोस्तों फ्रीक्वेंसी दी रहती है तो इसे हम यहाँ लिखते हैं, फिर इसे हम ऐड करते हुए चले जाते हैं। जैसे कि इसे दोस्तों हम क्या करते हैं, इसे हम ऐड करते हैं तो 4 प्लस टू कर देंगे, मतलब 4 प्लस टू सिक्स आ जाता है। इस तरह से हम इसे जोड़ते हुए चले जाते हैं जब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी रहती है। अब देखिए 24 में से हम 6 को माइनस करेंगे, 18 आएगा, यहाँ लिखेंगे।
इसमें से दोस्तों इसे माइनस किया जाएगा, फाइव में से फोर वन आ जाएगा, फोर में से टू यानी कि ट्वेंटी वन। इसमें से इसे माइनस करेंगे दोस्तों थ्री हो जाएगा, थ्री आएगा। इसमें से इसे माइनस करेंगे नाइन माइनस एट वन लिखेंगे, एट माइनस सेवन वन लिखेंगे। इसमें से इसे माइनस करेंगे ट्वेल्व माइनस नाइन दोस्तों थ्री आ जाएगा, बाकी ये थ्री ही आएगा। यहाँ देखिए सिक्स आ जाएगा, यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा टू। तो देखा आपने, देखिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दोस्तों दी गई होती है, तो इसकी मदद से जब हम ये निकालते हैं तो सबसे पहले ये लिख देते हैं, फिर हम दोस्तों क्या करते हैं, इसे दोस्तों हम तिरछा जोड़ते चले जाते हैं। टू प्लस फोर सिक्स आ जाएगा, सिक्स प्लस एटीन ट्वेंटी फोर, इस तरह से। तो ये सभी हमने कर लिया। अब median निकालने के लिए हम क्या करते हैं, median is equal to formula लगाते हैं। बाकी ये निकालने के लिए सबसे पहला काम हमारा ये होता है कि median क्लास हम निकालते हैं। median क्लास किस तरह से निकालेंगे हम दोस्तों, यहाँ एन अपॉन टू निकालेंगे। एन क्या होता है, इन फ्रीक्वेंसीज को जोड़ने पर जो आता है। और मैंने आपको एक चीज़ बताई थी दोस्तों कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के जो लास्ट वाली फ्रीक्वेंसी होती है वो इन फ्रीक्वेंसीज के सम के बराबर होती है। तो यहाँ हंड्रेड लिखा गया है, तो इसे जब जोड़ेंगे तो भी हंड्रेड आएगा। फिर देखिए क्या किया जाता है, फिर दोस्तों हम एन अपॉन टू निकालते हैं। एन अपॉन टू किस चीज़ के निकालने के लिए, हंड्रेड अपॉन टू कर देते हैं तो फिफ्टी आ जाएगा। अब हम ये देखते हैं कि इस फिफ्टी से ज़्यादा दोस्तों कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी यहाँ पर दी गई है। क्या मैंने आपसे कहा हम एन अपॉन टू दोस्तों निकालते हैं, एन अपॉन टू निकालने के बाद हम देखते हैं कि उससे ज़्यादा कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी गई है। यहाँ फिफ्टी आया है, फिफ्टी से ज़्यादा कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है। यहाँ देखिए फिफ्टी से ज़्यादा दोस्तों अगर आप देखिएगा सेवेंटी एट दिया गया है, तो यही हमारी median क्लास हो जाने वाली है। इसके सामने वाली median क्लास हो जाएगी thirty five forty, thirty five forty. तो देखा आपने। अब आइए हम चीज़ों को लिखते हैं। फॉर्मूले में दोस्तों क्या आता है, एल आता है, एल लिखते हैं, एल इज इक्वल टू क्या होता है, इसकी लोअर लिमिट थर्टी फाइव, फिर क्या आता है एन अपॉइंट टू आता है जो कि फिफ्टी है, फिर दोस्तों क्या आता है माइनस सी एफ। इस चीज़ को ध्यान से देखिए, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होती है दोस्तों, जो फ्रीक्वेंसी होती है median क्लास के पहले वाली क्लास की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो कि है फोर्टी फाइव। फिर हम क्या लिखते हैं, एफ लिखते हैं जो कि फ्रीक्वेंसी होती है दोस्तों median क्लास की फ्रीक्वेंसी, median क्लास की फ्रीक्वेंसी थर्टी थ्री। राइट के प्लेस पे हम यहाँ फाइव लिख देंगे। अब आइए हम इसे कर देते हैं सॉल्व। सॉल्व किस तरह से करेंगे, median is equal to, median is equal to दोस्तों क्या होता है, एल प्लस ब्रैकेट के अंदर N upon two minus C F upon F into H, यही फॉर्मूला होता है। तो देखिए फॉर्मूला दोस्तों ये होता है, हम यहाँ से सॉल्व कर रहे हैं, क्या हो जाएगा एल के प्लेस पे thirty five plus N upon two fifty minus C F यानी फोर्टी फाइव अपॉन एफ यानी थर्टी थ्री इंटू इसकी मल्टीप्लाई फाइव से कर देंगे, क्या हो जाएगा थर्टी फाइव प्लस ये five upon thirty three into five कर देंगे इज इक्वल टू, यहाँ देखिए इसे दोस्तों हटा देते हैं, साइड में हम कर रहे हैं, क्या हो जाने वाला है thirty five plus five five twenty five upon thirty three, इसे हम कर देते हैं सॉल्व, हो जाएगा थर्टी फाइव प्लस, इसे दोस्तों जब आप काटिए उटिएगा तो क्या आएगा लगभग, इसे हम कर देते हैं यहाँ पर डिवाइड, जैसे कि ट्वेंटी फाइव को करना है थर्टी थ्री से डिवाइड। बाकी दोस्तों ये डिवाइड तो होगा ही नहीं, तो हम सिंपल क्या करेंगे, यहाँ जीरो पॉइंट लगा देंगे, ये टू हंड्रेड फिफ्टी हो जाएगा। इसे हम मल्टीप्लाई दोस्तों किस बार कितने बार में करेंगे, ये हो जाएगा जैसे कि सेवन में कर देते हैं, seven three twenty one one two carry हो जाएगा, seven three twenty one three, मतलब एक तरह से कहें सेवन बार में चला जाएगा। तो कितना लगभग आएगा, जीरो पॉइंट सेवन आएगा। इस तरह से इसे जब माइनस करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, फोर्टी एंड नाइनटीन आएगा, जीरो लगाएंगे फिर, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि zero point seven five approx आएगा। तो इसे ऐड कर लेंगे, कितना हो जाएगा thirty five point zero seven five, thirty point मतलब thirty five point seven five. तो देखा आपने, यही हमारा सही आंसर आ चुका है इस सवाल का जो कि हमसे पूछा जा रहा था। तो हम यहाँ लिखेंगे ईयर्स, क्योंकि दोस्तों ईयर्स में पूछा जा रहा है, एज हमें मीडियन एज निकालनी थी। तो इस तरह से हमने इस सवाल को कंप्लीट कर लिया। बाकी इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इसी सवाल को बताने के लिए ये वीडियो मैंने बनाई, क्योंकि अगर आप देखिएगा पूरे ही सवाल में, मतलब पूरे एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चंस दिए गए उन सवालों को आप आसानी से कर सकते हैं। अगर नहीं आता है तो दोस्तों कमेंट बॉक्स किस लिए बनाया गया है, सिंपल आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट दोस्तों क्या, इसी के साथ हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों हम बहुत सारी प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दोस्तों ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा।